क्या अरबी छीलते वक्त आपके भी हाथ में खुजली होती है जिसकी वजह से आप कभी भी सब्जी नहीं बनाते हैं और कुछ लोगों के तो घर पे अरबी पसंद ही नहीं करते हैं? तो एक बार आप इस ट्रिक से सब्जी बनाइएगा, यकीन मानिए उंगलियां चाट चाट के खाएंगे और आपसे दोबारा बनाने की डिमांड करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, पनीर भी इसके सामने फीका है, इतनी ज़्यादा और लाजवाब सब्जी बनकर रेडी होती है। तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा और रेसिपी अगर पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा। तो चलते हैं फ्रेंड्स, रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम अरबी ले ली है और इसको अच्छे से धुल लिया है। धुलने के बाद एक कटोरे में ट्रांसफ़र किया है। अरबी को कहीं कहीं घुइयां नाम से जाना जाता है और नई नई जगह मतलब इसको बहुत सारे नामों से जाना जाता है। तो आपके यहाँ अगर किसी और नाम से जानते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे साथ शेयर कर सकते हैं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा जब आप लोग कमेंट करते हैं। आज की सब्ज़ी बनाने का तरीका बिल्कुल से नया है, अभी तक किसी ने भी नहीं शेयर किया है और यहाँ पे मैं कुछ ट्रिक शेयर करने वाली हूँ जिससे कि आप जब भी सब्ज़ी को छीलेंगे आपके हाथ में कोई भी खुजली नहीं होने वाली है। तो यहाँ पर इडली स्टैंड है, मैं इसका इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है उस केस में क्या करना है वो मैं आगे आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर इडली स्टैंड का जो मोल्ड है उसमें मैं दो दो अरबी इस तरीके से ट्रांसफ़र कर रही हूँ। हर इडली स्टैंड में 3 प्लेट लगभग होती ही हैं, नहीं है तो 2 होंगी। तो हमें क्या करना है, प्लेट में इस तरीके से ट्रांसफ़र कर लेना है और इसी तरीके से हम सभी अरबी को ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो कई बार क्या होता है, जब हम अरबी को छीलते हैं हाथों में इचिंग शुरू हो जाती है, जिसकी वजह से आपको सरसों का तेल लगाना होता है, लेकिन उससे भी इचिंग हमारी कम नहीं होती है। तो उस केस में आप इस विधि से एक बार सब्जी ज़रूर बनाइएगा। अब यहाँ पर देखिए 500 ग्राम अरबी लिए, उसके हिसाब से हमें मसाला भी रेडी करना है। तो 2 मीडियम साइज़ के टमाटर हैं वो रख दिया है हमने और 1 मीडियम साइज़ का प्याज है, 10-12 लहसुन की कलियां हैं, 1 इंच अदरक का टुकड़ा है। इसी तरीके से हमें मोल्ड में रख देना है और इसी के साथ 3 लाल मिर्च मैंने रख दी हैं। तीखा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इडली स्टैंड को हमें इडली कुकर में ट्रांसफ़र करना है, मतलब कि थोड़ा सा पानी हमने पहले उसमें डाल दिया है, उसके बाद हम एक एक करके सभी प्लेट को इस तरीके से रख देंगे। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम कर दीजिएगा और मीडियम फ्लेम में जैसे ही इसमें बॉयल आ जाए तो गैस का फ्लेम बिल्कुल से स्लो करके आपको 10 मिनट इसे पकने देना है। 10 मिनट में अच्छे से पक जाएगा, मतलब कि इतना पक जाएगा जितनी कि हमारी रिक्वायरमेंट है। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, हल्का हल्का प्रेस हो रही होगी लेकिन ये बिल्कुल बॉयल जैसी नहीं होगी, जैसे बॉयल हम लोग करते हैं ना कुकर में, वैसा बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर हमने बॉयल कर दिया तो वो टेक्सचर नहीं आएगा जो कि हमें सब्जी में अपनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए प्याज टमाटर भी अच्छे से पक चुके हैं, हमें इन्हें अलग निकाल लेना है।
थोड़ा सा ठंडा करके हमें इसे छील लेना है। तो जब भी कभी हम कच्ची अरबी को छीलते हैं तो हमारे हाथों में इचिंग स्टार्ट हो जाती है, लेकिन ये जो अरबी है ना ही पूरी कच्ची है ना ही पूरी पकी हुई है। तो बस हल्के हल्के हाँ मतलब आपको नाइफ चलानी है, आराम से छिल जाएगा और इसका शेप भी बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं होगा। क्योंकि जब हम कुकर में बॉईल करते हैं ना तो कई बार क्या होता है, कुछ अरबी हमारी अच्छे से मतलब गल चुकी होती है, कुछ कच्ची सी रह जाती है। तो यहाँ पर क्या है, अरबी हमारी आधी आधी पकी हुई है। इस स्टेज में अरबी को छीलना बहुत ही आसान हो जाता है और इसका शेप भी बिल्कुल वैसा ही मेंटेन रहेगा जैसा कि आपको रखना है। इसी तरीके से हम सभी अरबी को छील कर रेडी कर लेंगे। जो लोग अरबी नहीं खाते हैं ना और पनीर और मटर पनीर इस तरह की सब्जियों पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, वो लोग भी इस सब्जी को भर भर के खाएंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी होती है। मेरे यहाँ पर क्या है, हम लोगों को तो बहुत पसंद है लेकिन बच्चे नहीं खाते थे। तो जब मैंने इस ट्रिक से 2-3 बार बनाई ना तो उन्हें बहुत पसंद आई। तो मैंने सोचा ये रेसिपी आप सभी के साथ में भी शेयर करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए अरबी को हमने अच्छे से छील लिया है। अब इसको हम पीसेस में कट कर लेंगे। तो एक अरबी के 4 भाग मैं कर रही हूँ। अगर बहुत ज़्यादा बड़ी है तो आप इसके 6 भाग भी कर सकते हैं या गोल गोल भी कट कर सकते हैं। इसमें कुछ भी नहीं, जैसा भी आपको शेप पसंद है आप उस हिसाब से इसे कट करके रेडी कर लीजिएगा। तो मुझे तो सबसे अच्छा यही शेप लगता है अरबी की सब्ज़ी में, क्योंकि इसमें पीसेस बड़े बड़े दिखते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो मैं एक अरबी को 4 भाग में इसी तरीके से कट करके रेडी कर लूँगी। अब जो टमाटर प्याज है वो भी ठंडा हो चुका है। तो उस केस में जो टमाटर है इसका छिलका देखिए बिल्कुल आराम से उतर रहा है, मतलब कि आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। छिलका हमें आराम से इसका निकाल देना है और हमें मिक्सी का जार लेना है और मिक्सी के जार में ही इसे ट्रांसफ़र कर लेना है। इसे काटने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि सॉफ्ट हो गया है ना। तो मैं यहाँ पे प्याज को 2 भाग में इस तरह से कर रही हूँ, क्योंकि इसको भी ज़्यादा क्या है ना, ये सब चीज़ें खड़ी नहीं है, मतलब कि कच्ची नहीं है, तो इसको काटने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और जो मिर्च है उसकी डंठल निकाल दी है, लहसुन अदरक को भी इसमें ट्रांसफ़र कर देना है। इसी के साथ ही 1 चम्मच यहाँ पे खड़ा धनिया डाल दिया है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और बस अच्छे से इसको ग्राइंड कर लिया है। इसको पीसने में हमने पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया। इसको अब साइड में रख देते हैं और सब्जी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक कढ़ाई मैंने गैस पर रख दी है, एक बड़ा चम्मच यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है। तो इस सब्ज़ी को बनाने में सरसों का तेल ही डालिएगा, बहुत टेस्टी बनती है सब्जी। तो और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हमें अरबी को ट्रांसफ़र कर देना है। तो पहले हमें अरबी को इसमें फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए बहुत ज़्यादा हमें अपनी कलछी को नहीं चलाना है, जैसे कि आप बार बार इसको चलाएंगे ना तो ये टूट जाएगा। तो यहाँ पे करना क्या है, जब थोड़ा सा नीचे से पक जाए उसके बाद आप इसे अलट पलट के बढ़िया से इसमें कलर आ जाए तब तक आप इसे भूनिएगा। तो आप देख सकते हैं अरबी में हल्का सा कलर भी आ रहा है। बस इतना ही आप इसको भून कर रेडी करिएगा। और ये लगभग 80 से 90% कुक भी हो चुकी है। इसको अब पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। इस तरीके की अरबी अब देखिए हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो इसको हम अलग निकाल लेते हैं।
तो इस तरीके से अगर अरबी आप बनाते हैं ना तो आपके हाथ में कभी भी खुजली का एहसास ही नहीं होगा। तो यहाँ पर देखिए अरबी को हमने अलग किया है। सेम कढ़ाई में जो बचा हुआ तेल था उसमें थोड़ा सा और ऐड कर लिया है। तेल अपने पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अरबी बादी होती है, आप सभी को पता है, तो उसकी बादीनेस को कम करने के लिए यहाँ पर आधा चम्मच अजवाइन डाल देंगे और 2 पिंच के लगभग हींग डाल देंगे। जैसे ही अच्छे से चटक जाएगी, जो हमने मसाला पीस कर रेडी किया है उसको ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ पर मसालों को भूनने के लिए हमें गैस का फ्लेम बिल्कुल से स्लो रखना है और स्लो फ्लेम पर ही मसालों को भूनेंगे, क्योंकि जब मसाले हमारे बिल्कुल धीमी धीमी आंच में भूनेंगे ना तो इसमें टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ जाता है। तो वैसे तो इसमें ज़्यादा मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, तो बस हमने अभी इसमें हल्दी नहीं ऐड किया है, तो 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। इसी के साथ ही आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे। इससे कलर बहुत अच्छा आता है, तीखापन नहीं होता है। और अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन अपनी टेस्ट के अनुसार ही ऐड करिएगा। मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएं उसके लिए एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। उसके बाद आप लिड लगाकर इसे पकने दीजिएगा जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। तो मैंने इसको 5 मिनट भुनने दिया है, बीच में एक बार और चला दिया था जिससे कि मसाला तली पर लगे नहीं। तो यहाँ पर जो मसाला है उसने ऑयल को रिलीज़ कर दिया है, अच्छे से भुन चुका है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल से चेंज हो गया है। तो अब यहाँ पे ग्रेवी बनाने के लिए मैंने 2 ग्लास पानी इसमें ऐड कर दिया है और नमक अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर दीजिएगा। तो ग्रेवी आप अपने हिसाब से थोड़ी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा ग्रेवी वाली अरबी बनानी है जिससे कि इसको राइस के साथ में भी इंजॉय कर सकें। लिड लगाकर इसमें बॉयल आने दिया है और ये देखिए हमारी ग्रेवी में बहुत ही अच्छे सा एक बॉयल आ गया है। गैस का फ्लेम यहाँ पर अब मैंने स्लो कर दिया है। जो हमने फ्राई करके अरबी रखी थी ना, इस स्टेज में हमें उसे ऐड कर देना है, क्योंकि अरबी पहले से ही पक चुकी है तो अब इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। आपके मन में आ रहा होगा अगर इडली स्टैंड नहीं है तो अरबी को हमें किस तरीके से स्टीम करना है। तो अगर आपके पास छन्नी वाली प्लेट है आप उसमें भी रखकर इसको स्टीम कर सकते हैं, और या तो किसी कटोरी या बर्तन के ऊपर आप कढ़ाई में ही अलग से रख दीजिएगा और फिर उसको बॉईल कर सकते हैं। ठीक है, तो इडली स्टैंड है तो आप उसी में बॉईल करिएगा। और यहाँ पर देखिए थोड़ा सा हमने गरम मसाला ऐड कर दिया है और ग्रेवी देखिए हमारी बिल्कुल परफेक्ट है। तो थोड़ा सा ही हमें इसे पकाना है, बहुत देर के लिए नहीं पकाना है, इसलिए बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा। और बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर इसमें आ रहा है। तो बस यहाँ पर हमें लिड लगानी है और इसे 2 मिनट हमें कुक कर लेना है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे मैंने मीडियम कर दिया है और मीडियम फ्लेम पर हमें इसे 2 मिनट पकाकर रेडी करना है। 2 मिनट बाद मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया था और इसे ढका रखे रहने दिया है। तो इसका जब थोड़ी सी ठंडी हो जाती है ना तब इसका टेक्सचर बिल्कुल अच्छा वाला आता है। तो यहाँ पर सब्ज़ी देखिए हमारी कितनी बढ़िया बेहतरीन सी बनकर रेडी हुई है। थोड़ा सा यहाँ पर कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेंगे।
उम्मीद करती हूँ आज की ये रेसिपी आप सभी को पसंद ज़रूर आई होगी। पसंद आई है तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करिएगा, फैमिली फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। आप लोग एक प्यारा सा कमेंट करते हैं और लाइक करते हैं तो बहुत मोटिवेशन मिलता है दूसरा वीडियो बनाने के लिए। तो कुछ नया ही हमेशा आप सभी के साथ में मैं लेकर आती हूँ, तो आप लोग प्लीज़ इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए। बहुत अच्छा लगता है आप लोगों का प्यार और सपोर्ट पाकर।
जो लोग चैनल पर न्यू हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इसी तरह की आसान और यूनिक रेसिपी देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा। तो ये सब्ज़ी आप रोटी, पराठे, नान किसी के साथ भी खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा, मेरे कहने पर सब उंगलियां चाट चाट के खाएंगे। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जब भी आप इसे ट्राई करें अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिए। Bye bye, take care.